साग तो बहुत खाए होंगे, लेकिन एक बार लाल पत्ते का साग अपने घर ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा इसमें विटामिन्स होते हैं।
Hello friends, welcome back to new blog. तो कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे लाल पत्ते का साग। कहीं कहीं इसे चौलाई के भी नाम से जाना जाता है और हम लोग यहाँ पे गेनरी के नाम से भी इसे जानते हैं। तो फ्रेंड्स कमेंट में जरूर बताइएगा कि इसे किस नाम से आपके यहाँ जाना जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए आज हम आपको बताते हैं कि इसका साग कैसे बनाया जाता है, जो बहुत ही फायदेमंद होता है और इसे खाने से हमारा ब्लड जो है बहुत ही तेजी से बढ़ता है। तो फ्रेंड्स चलिए आज हम आपको बताते हैं कि इसे कैसे बनाया जाता है और इनमें क्या क्या सामग्री लगती है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें।
तो फ्रेंड्स आज हम आपको बनाकर दिखाएंगे लाल पत्ते का साग। जी हाँ दोस्तों, जो बहुत ही टेस्टी होता है। और हम आपको बता दें, अगर आप इसे डेली यूज़ में लेते हैं, यानी इसे डेली आप बनाकर खाते हैं, तो यकीन मानिए आपका ब्लड बहुत ही तेज़ी से बढ़ेगा और आपके चेहरे पे बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग आएंगे। इसे ज़रूर खाना चाहिए। तो चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही विटामिन्स वाला ये साग है, इसे ज़रूर खाना चाहिए। तो इसे हमने बिल्कुल ही बारीक बारीक कट कर लिए हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब हम इसे क्या करेंगे, फटाफट इसे एक कढ़ाई में ऐसे ही डाल देंगे। कढ़ाई हमारा गर्म था फ्रेंड्स और इसमें हमने ऐसे ही डाल दिया है। ये खुद ही पानी छोड़ने लगता है, इसमें पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस अब हम इसको इस तरह से मिक्स कर देंगे, चारों तरफ से अच्छे से मिक्स कर देना है इस तरीके से। और इसे हम क्या करेंगे, ढक देंगे और इसे अच्छे से पकने देंगे। अब हम इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से ऐसे ही पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा साग का जो पत्ता था वो गल गल किस तरह से हो गया है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। इसे अच्छे तरह से छोलनी के सहायता से, यानी चम्मच के सहायता से इसे हल्का हल्का इसे प्रेस करते रहना है, ताकि इसका जो मोटा मोटा डंठल होता है वो आसानी से गल जाए। और इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने अनुसार से ही डालें, जिस तरह आप खाना पसंद करते हैं। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए सबको हमें बिल्कुल आराम से मिक्स करना है और इस तरह से इसे छोली से अच्छे तरह से प्रेस करना करते रहना है। आप देख सकते हैं नमक डालते ही इसमें से किस तरह से पानी आने लगा है फ्रेंड्स। और ये पानी देखिए बिल्कुल ही लाल लाल, यानी बिल्कुल ब्लड की तरह दिख रहा है। तो इसे आप अंदाजे लगा सकते हैं कि ये कितना फ़ायदेमंद होगा। अब हम इसे क्या करेंगे, ढक देंगे और फिर हम इसे देखेंगे। तो ये देखिए हमारा जो पानी था वो किस तरह से जल गया है और साग जो है और भी अच्छे तरीके से पक गया है। तो इस प्रोसेस को हम दो से तीन बार ऐसे ही दोहराएंगे जब तक हमारा साग जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से पक नहीं जाता है।
अब हम इसको देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितने अच्छे तरीके से हमारा साग जो है बिल्कुल ही गल गया है। आप देख सकते हैं, इसे छोलनी की सहायता से हल्का हल्का इसे प्रेस करते रहना है। ये देखिए हमारा साग जो है बिल्कुल ही आसानी से गल गया, हमें ज़्यादा देर भी नहीं लगा फ्रेंड्स। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, बिल्कुल ही बारीक बारीक हमने इसे कट कर लिया था। लहसुन डालेंगे, इसे भी हमने बारीक बारीक कट कर लिए हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें थोड़ा सा तेल ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से। तो फ्रेंड्स हम आपको बता दें हमारा साग जो है बिल्कुल ही अच्छे से बनकर रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स हमारे साग बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि आज हमने बहुत ही टेस्टी साग बनाया है। तो फ्रेंड्स अब अंजलि को दीजिए इजाज़त, फिर कल मिलेंगे नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.